हनुमान चालीसा में इतने सालों पहले, कितने 1600 ईस्वी में शायद तुलसीदास जी ने हनुमान चालीसा लिखी थी। एक तो मैं ये जानना चाहता हूँ, स्तोत्र में, चालीसा में और जो भी वंदना होती है उनमें, इनमें फर्क क्या है? चालीसा मतलब क्या?
चालीसा का मतलब चालीस चौपाई, तीन दोहे हैं सुंदर हनुमान चालीसा में।
चालीस चौपाई बस। हम्म। और इसके अंदर चालीसा जब उन्होंने लिखा था तो बहुत पहले ये बोल दिया कि जुग सहस्त्र जोजन पर भानु लील्यो त्याहि मधुर फल जानू।
हाँ,
और जब साइंटिस्ट्स ने ये चीज़ निकाली, ये बहुत सारे रील्स में भी वायरल होती है, तो क्या बोलना चाहेंगे आप कि साइंस जहां जहां पहुंचेगा वहां पे हमारा धर्म पहले से पहुंचा हुआ है? कि
रामचरित मानस कह रही है, जब तुलसीदास जी रामचरित मानस लिखना शुरू किया तो उन्होंने जब वंदना शुरू करी, वंदना क्रम, तो एक जगह कहते हैं सीताराम गुणग्राम पुण्यारण्य विहारिणो वंदे विशुद्ध विज्ञानौ।
हम्म,
इस, इस सीताराम जी के गुणग्राम की मैं वंदना करता हूं, लेकिन वंदे विशुद्ध, शुद्ध शब्द भी छोटा है, विशुद्ध विज्ञानौ।
विशुद्ध,
कौन कौन वैज्ञानिक हैं? कवीश्वरौ। कवीश्वर कौन? वाल्मीकि। कपीश्वरौ।
हम्म,
एक हनुमान जी परम वैज्ञानिक हैं और एक वाल्मीकि परम वैज्ञानिक हैं। तो हनुमान जी, ये जो साइंस है ये सब हनुमान जी परम वैज्ञानिक है। और तुलसीदास जी युग, युग का अर्थ होता दो, सहस्त्र दो हजार, जोजन बारह सौ किलोमीटर पर भानु, और इनको काउंटिंग शुरू करोगे तब जितनी सूर्य की दूरी है सब निकल करके आ जाती है।
हम्म,
और उसको भी लील्यो ता ही मधुर फल, अग्नि को खा जाना, सूर्य को खा जाना।
जानू,
इसका एक अर्थ है कि सूर्य है काल,
काल, वक्त, समय,
लेकिन हनुमान जी ने दिखाया मैं हूं महाकाल।
महाकाल।
सब काल के हाथ में रहते हैं, काल मेरे हाथ में रहता है। टाइम को हनु
इनका बल कितना है, मतलब एक, एक ये था कि ग्यारह नहीं हजार ऐरावत हाथी जितनी,
जितना बल दस हजार हाथियों में होता है, इतना बल इंद्र के एक ऐरावत में है।
हाँ यही चीज थी कि हजार, हाँ,
जितना बल इंद्र के एक ऐरावत में होता है, इतना बल, ऐसी कोई गणना है, इतना तो बल हनुमान जी एक कन की उंगली में लेकर घूमते हैं, छोटी वाली में।
हम्म,
मतलब, और देखो ये जितना बल है आया कहां से है? उतना तो श्री राम से ही है।
हम्म,
जब जयंत को हनु राम जी ने बाण सीख बना करके मारा, इंद्र के पुत्र जयंत ने चोंच मारी सीता जी के पांव में।
अच्छा,
वाल्मीकि रामायण में कहते हैं वक्ष स्थल पे मारी, क्योंकि दोनों पति पत्नी बैठे थे एकांत में।
हम्म,
उसने कहा ये पति पत्नी है, ये भगवान है, क्योंकि राम जी क्या कर रहे हैं, सीता जी को गलबहियां डाल रहे थे। पति और पत्नी मर्यादा से लक्ष्मण जी लकड़ी काटने गए हैं। एक जगह वो चौपाई है, एक बार चुनी कुसुम सुहाए। राम जी और सीता जी दोनों बैठे चित्रकूट में, और उसी समय राम जी ने एक पुष्प उठाया।
हम्म।
एक बार चुनी कुसुम सुहाए, कुछ पुष्प उठा लिए, फिर निज कर भूषण राम बनाए, अपने हाथों से एक माला बनाई।
जी।
वहां कहां आभूषण थे, लेकिन जो पत्नी मेरे साथ नंगे पांव दौड़ रही है बारह साल से, उसको भी तो खुशी देनी है ना।
सच बात है।
उसको प्रसन्न करने के, राम फीके नहीं है, उसको खुश करने के लिए, सीता जी को प्रसन्न करने के लिए अपने हाथों से एक माला बनाई।
आहा।
और यहां पर एक अर्थ मैं इस चौपाई का लेता हूं, एक बार चुनी कुसुम सुहाए, निज कर भूषण राम बनाए। यानी कि कोई कुसुम वुसुम को छोड़ दो तो निज कर अपने हाथों को ही आभूषण बना लिया।
हाथों से। ओ।
यानी कि सीता को मानो गलबैयां डाल ली। मानो एक पति पत्नी एकांत में बैठे हैं और ऐसे करके गलबैयां डाल ली, तो मानो सीतई पहिराए प्रभु सादर। एक पति और पत्नी अगर एकांत में बैठे और वो पति अपनी पत्नी का वर्ण कर ले तो इसमें बुरा क्या है।
नहीं है, क्यों है?
दूसरा दूसरा दूसरा, सीता जी हैं भक्ति, राम है भगवान, भगवान ही तो भक्ति का वर्ण करता है।
हम्म।
लेकिन इंद्र का पुत्र जयंत,
हम्म।
जो किसी की पति पत्नी के जीवन में भंग करता है, उसकी मर्यादा को भंग करता है, भगवान उसको एक नयन का कर देते हैं।
हम्म। अच्छा, काना कर देते हैं, अंधा।
उसने क्या किया, आकर के सीता चरण चोंच हति भागा, सीता जी के पांव में चोंच मारी। वाल्मीकि रामायण में लिखा वक्षस्थल पे मार के भागा।
हाँ।
और राम जी ने देखा, शक्ति तो देखो राम की, ऐसे करके एक सींख उठाई, सींख, और ऐसे करके छोड़ दी। प्रेरित संकल्प था, प्रेरित मंत्र ब्रह्म सरधावा, दौड़ता रहा, सीख ने पीछा नहीं छोड़ा।
हाँ, खत्म।
ब्रह्मलोक चला गया। ब्रह्मा जी ने कहा जल्दी निकल जाए यहां से, मार डालेंगे राम। अपने बाप के पास गया इंद्र के वहां। इंद्र ने कहा राम से द्रोह करके आया, भाग यहां से। शंकर जी के पास कहां कहां, इतने में इतने में आ, इतने में देखा नारद देखा बिकल जयंता, लागी दया कोमल चित संता।
तू भी मरेगा, हम भी मरेंगे। <laughs> हाँ।
हाँ भाई जयंत कहाँ दौड़ रहा है? कुछ नहीं प्रभु, देखो पीछे क्या लगा है, डरा हुआ, मार देगा। नारद जी ने कहा मारना होता तो तुझे यहां तक आने नहीं देता।
अच्छा, तू भाग।
अगर इसको तुझे मारना होता, राम जी को तुझे मारना होता तो अपने बाप के घर पहुंच जाता, तो ब्रह्मलोक पहुंच जाता। इसका मतलब यह है कि राम जी की दंड में भी दयालुता छुपी है।
बेटा जाकर के माफी मांग ले। जाकर माफी मांगी, अब पत्नी के पांव में चोंच मार गया। तो राम जी ने कहा बेटा तुझे क्षमा तो मैं कर दूंगा, लेकिन एक नयन कर तजा भवानी। उसको अंधा बना करके एक एक नयन का करके उसको भेज दिया।
हम्म।